केंद्र सरकार कहीं ना कहीं 2014 से ही ऐसी लुभावनी और छलावे वादे करती आ रही है। आपको रोज़गार देने थे तो आप उस समय से भी अगर अपने रोज़गार दें तो देश में अभी तो बेरोज़गारी की कमी, बेरोज़गार होते ही नहीं। आप अपनी सीमा तय कीजिए ना कि 70 साल की उम्र के बाद आपको इलेक्शन नहीं लड़ना था, ये तय कीजिए। आप 21 साल के एक युवा को बेरोज़गार कर देंगे उसके इतने कम उम्र में, तो ये कहाँ का न्याय है? पूर्ण रूप से पहले तो सरकार ने इन सब चीज़ों को भी, चाहे ज़मीन से हो लेके आसमान तक, ये तो पहले ही सरकार ने बेच दिया। और आज कह रही हैं सरकारी संपत्तियां हैं, और आज ये लोग कहते हैं कि BSNL घाटे में है, आज ये लोग कहते हैं कि रेलवे घाटे में है, और सबको प्राइवेटाइजेशन करके अपने दो जो इनके खासम खास लोग हैं उनके हवाले और इस पूरे देश को प्राइवेटाइजेशन के झोंक पे अडानी और अंबानी के लिए ही ये देश को बनाना चाहते हैं।
हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं बोचहा के विधायक अमर पासवान जी। अमर जी, आज नेता प्रतिपक्ष राजभवन राज्यपाल से मिलने के लिए आए हैं अग्निपथ योजना को लेकर के। आप बताइए कि लगातार जो विरोध हो रहा है, क्या ये अग्निपथ योजना सही है?
बिल्कुल सही नहीं है। और युवाओं के बीच जो आक्रोश है तो इससे दर्शाता है कि भाई ये स्कीम बिल्कुल ही गलत है, क्योंकि केंद्र सरकार कहीं ना कहीं 2014 से ही ऐसी लुभावनी और छलावे वादे करती आ रही है। आपको रोज़गार देने थे तो आप उस समय से भी अगर अपने रोज़गार दें तो देश में अभी तो बेरोज़गारी की कमी, बेरोज़गार होते ही नहीं। और ये जो रोज़गार का आप नियम बता रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं देश हित में नहीं है। युवा वर्ग जो हमारे इतनी कड़ी मेहनत, किसान के बच्चे, गरीब के बच्चे, जो वर्ग इसमें तैयारियां करते हैं, वो कड़ी मेहनत के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं और आगे जाते भी हैं, और लेकिन उनको 4 साल का ही नौकरी का मानदेय, ये सब कहाँ की बातें हैं। इससे पूर्व तो हमने ऐसी कोई कभी बात नहीं सुनी। अगर आपको सुविधाएं ही कम करनी है तो अपनी सुविधाएं कम कीजिए। एक 70 साल के व्यक्ति, एक 17 साल 21 साल के युवकों का इतना एक फैसला जो है बिल्कुल कहीं ना कहीं गलत होगा। आप अपनी सीमा तय कीजिए ना कि 70 साल की उम्र के बाद आपको इलेक्शन नहीं लड़ना था, ये तय कीजिए। आप 21 साल के एक युवा को बेरोज़गार कर देंगे उसके इतने कम उम्र में, तो ये कहाँ का न्याय है?
सत्ता पक्ष की तरफ से आरोप लगाया जा रहा है कि विपक्ष युवाओं को भड़का रही है, जबकि ये योजना बहुत अच्छी योजना है, युवाओं के लिए बेहतर भविष्य सुनिश्चित करेगा ये।
देखिए, केंद्र सरकार हमेशा से ऐसे छलावे योजनाएं लेके आई हैं। GST लाई तो व्यापारी दुखी हो गए, किसान बिल लाए तो किसान दुखी हो गए हैं, ऐसे बहुत। और अभी अग्निवीर है, ये वीरों को अग्नि में झोंकने का पूर्ण रूप से केंद्र सरकार ने पूर्ण रूप से प्रयत्न कर रही है, और जिसमें हमारे युवा, एक हमारे संघर्षशील दोस्त, वो लोग इस जो मंशा है उनकी, हम लोग ने भी आज राज्यपाल राज्यपाल भवन तक हमने मार्च, शांतिपूर्व मार्च करने का काम किया है। और हमेशा से Bihar ही ऐसा प्रदेश रहा है जहां से एक मैसेज दिया जाता है पूरे देश में कि कोई भी चीज़ जो गलत हो रहा हो, ठीक है, उसके खिलाफ हम लोग आवाज़ उठाते हैं सबसे पहले।
आप विधायक हैं, जनप्रतिनिधि हैं, गांव के जो युवा हैं ज़्यादा आर्मी में जाते हैं, सैनिक में भर्ती होते हैं, क्या वो लोग आपसे मुलाकात करने आए थे कि इस योजना के बारे में समर्थन उन्होंने मांगा है आपसे?
जी बिल्कुल मांगा है। और जहाँ पे देश के जो भी वर्ग हों, जिन्हें भी कोई तकलीफ़ है, कठिनाई है, वो ज़रूर और उनकी बातों को समझते हैं हम लोग और उसके लिए हमेशा सदन में आवाज़ उठाएंगे। और आज सड़क पे भी हमने मार्च करके ये उनके लिए आवाज़ उठाई है।
अब आगे की रणनीति क्या है? राजभवन तो आ गए, आगे की रणनीति क्या है? सड़क पर उतरेंगे, आंदोलन करेंगे, क्या करेंगे?
जी बिल्कुल, हमें जो भी इसमें आपको केंद्र सरकार को पूर्ण रूप से पहले तो ये बताना चाहिए था कि ये जो 12 लाख रुपए आप दे रहे हैं उसमें क्या क्या सुविधा, आप इसमें टैक्स कटौती करेंगे कि नहीं करेंगे, आपने ये चीज़ नहीं बताया। आप उस 4 साल के दरमियान चिकित्सा सुविधा देंगे कि नहीं उस अग्निवीरों को, ये चीज़ नहीं बताया। उसके बाद जब वो 4 साल के बाद रिटायर हो जाएंगे तो उसके बाद उनका जीवन कैसे आगे व्यतीत होगा, उनको कौन सी कंपनियों में नौकरी रोज़गार मिलेंगे, ये सब चीज़ें आपको बतानी पड़ेगी, वरना इससे देश में और बेरोज़गारी का चरम सीमा पे बढ़ते चले जाएगा।
अग्निपथ योजना के विरोध में उपद्रवियों ने लाखों करोड़ रुपए का रेलवे का संपत्ति नुकसान कर दिया है, क्या ये सही है? क्या इस तरीके से करना चाहिए था आंदोलन?
देखिए, कोई भी चीज़ शांतिपूर्वक तरीके से ही होता है और पूर्ण रूप से पहले तो सरकार ने इन सब चीज़ों को भी, चाहे ज़मीन से हो लेके आसमान तक, ये तो पहले ही सरकार ने बेच दिया और आज कह रही हैं सरकारी संपत्तियां हैं। माननीय लालू प्रसाद यादव जी जब रेल मंत्री थे तो उन्हें इतने बड़े संस्थान में इसके ऊपर अपने लेखों को, अपने जो उन्होंने अपने कार्य किए हैं रेलवे में, उन्हें उस समय उन्होंने इतना मुनाफा दिया रेलवे से। और आज ये लोग कहते हैं कि BSNL घाटे में है, आज ये लोग कहते हैं कि रेलवे घाटे में है, और सबको प्राइवेटाइजेशन करके अपने दो जो इनके खासम खास लोग हैं उनके हवाले और इस पूरे देश को प्राइवेटाइजेशन के झोंक पे अडानी और अंबानी के लिए ही ये देश को बनाना चाहते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे साथ बात करने के लिए बोचहा के विधायक अमर पासवान जी थे, उन्होंने तमाम सवालों का जवाब दिया। अग्निपथ योजना को लेकर के लगातार देखिए युवाओं में विरोध देखा जा रहा है, खास करके जो गांव के युवा हैं वो प्रदर्शन कर रहे हैं। बीते दिनों हमने देखा था Bihar में लाखों करोड़ रुपए की रेलवे का नुकसान हुआ था। आज देखिए नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव विधानसभा से पैदल मार्च करके राज्यपाल भवन पहुंचे हैं, जहां पर अंदर ज्ञापन सौंपने गए हैं और बाहर का जो नज़ारा देख रहे हैं, तमाम जो राजद के विधायक हैं वो यहां पर पैदल मार्च करके आए हैं और तस्वीरों में साफ तौर पर देख सकते हैं। लेकिन अब देखना होगा कि तेजस्वी यादव जब बाहर निकलेंगे तो क्या कुछ रुख रहता है और क्या कुछ राज्यपाल से उनको मिलता है, क्या कुछ कहते हैं राज्यपाल। अब आने वाले दिनों में देखना होगा क्या कुछ और रणनीति बना करके सड़कों पर उतरती है राजद। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त, फिर मिलेगी बड़ी खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।